नमस्कार, HDV News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। द्वारका एक्सप्रेसवे पिछले कुछ दिनों से चर्चाओं का विषय बना हुआ है। दरअसल उनतीस दशमलव शून्य छह किलोमीटर लंबे द्वारका एक्सप्रेसवे की लागत को लेकर के हंगामा पिछले कुछ दिनों से चल रहा है। CAG ने भारतमाला परियोजना के पहले चरण के कार्यान्वयन पर अपनी जो ऑडिट रिपोर्ट दी है उसमें कहा है कि भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण बोर्ड ने द्वारका एक्सप्रेसवे की प्रति किलोमीटर जो है ढाई सौ करोड़ रुपए की सिविल लागत के साथ जो है इसकी मंजूरी दी थी। तो इस मंजूरी पर जो है विवाद हो रहा है। कहा जा रहा है कि जबकि संसद की आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने प्रति किलोमीटर अठारह दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए के हिसाब से इसे बनाने की स्वीकृति दी थी। वहीं इस मामले का खुलासा होने के बाद से ही सियासी गलियारों में हंगामा मचा हुआ है। इसी बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने भी एक मीडिया क्लिपिंग जो है वो सभी से साझा की है और साझा करते हुए कहा है कि मोदी सरकार ने भ्रष्टाचार के पचहत्तर वर्ष के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। देखिए, केवल उन्होंने उस चीज़ को शेयर किया, लेकिन उसमें कोई फैक्ट नहीं शेयर किया, कोई तथ्य नहीं रखे, केवल मनगढ़ंत आरोप लगा दिए। इसी बीच अमित मालवीय, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से IT cell के हेड, उन्होंने यहां पर एक लंबा चौड़ा लेख लिख करके स्पष्टीकरण दिया है। आइए आपको बताते हैं क्या लिखा है उन्होंने। उन्होंने लिखा है कि द्वारका एक्सप्रेसवे एक इंजीनियरिंग मार्वल है जिसमें सिंगल पायर पर एट लेन का निर्माण शामिल है, जिसे मौजूदा यातायात मात्रा या फिर सीमलेस कनेक्टिविटी की जरूरत को देखते हुए और उस क्षेत्र के फ्यूचर का क्या डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होगा, क्या विकास क्षमता होगी, उसकी आवश्यकता को पूरा करने के लिए जो है इसको डिजाइन किया गया है द्वारका एक्सप्रेसवे को। और इसी के परिणाम स्वरूप जो है पूरे दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में प्रदूषण में भी कमी आएगी, जिससे ईस्टर्न पेरिफेरल और दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर समान विकास से जो लाभ हुआ है वो देखने को मिलेगा। वहीं आगे उन्होंने कहा कि इस परियोजना में भारत की फर्स्ट फोर लेन इंटरचेंज जिनमें से दो और आठ लेन सुरंग जिनमें से तीन दशमलव आठ किलोमीटर की सुरंग जो है वो भी शामिल है। अब उसके बाद उन्होंने कई सारे तथ्य जो है रखे हैं, यहाँ पर कई सारे फैक्ट्स को रखा गया है। आइए बताते हैं उन फैक्ट्स में क्या है। सबसे पहले उन्होंने लिखा है कि भारतमाला परियोजना के निर्माण के लिए प्रति किलोमीटर अठारह दशमलव दो करोड़ की लागत पर विचार किया गया था, जिसमें यह स्पष्ट प्रावधान था कि डीपीआरएस के बाद फ्लाईओवर रिंग रोड की स्थापना भी की जा सकती है, क्योंकि इनके लिए कोई लागत जो है वो मानदंड नहीं है कि कितना जो है इसमें लागत लगेगी। फिर आगे उन्होंने कहा कि भारतमाला परियोजना के तहत शुरू की जा रही परियोजना की जो लागत है, इसका डिजाइन जो किया जा रहा है या फिर इसमें सुविधाएं जो दी जाएगी, जो वहाँ का इलाका है, जो वहाँ की ज्योग्राफिकल जो एरिया है, उनके आधार पर जो है यहाँ पर कॉस्ट बढ़ती है। आगे उन्होंने बताया कि जो निर्माण की लागत है वो परियोजना की जो प्रकृति के आधार पर जो है अलग हो जाती है और CAG रिपोर्ट में सिविल लागत ढाई सौ करोड़ रुपए प्रति किलोमीटर बताई गई है, जबकि चार पैकेज के लिए स्वीकृत सिविल लागत दो सौ छह करोड़ उनतालीस लाख रुपए है प्रति किलोमीटर है। आगे उन्होंने बताया और लागत इसकी जो है वो एक सौ इक्यासी करोड़ चौरानवे लाख रुपए प्रति किलोमीटर है। फिर आगे वो यहाँ पर यह भी बता रहे हैं कि एलिवेटेड एक्सप्रेसवे क्यों, उसका भी स्पष्टीकरण दे रहे हैं। और आगे लिख रहे हैं कि यातायात की जो उच्च मात्रा है यानी कि लगभग तीन लाख पीसीयू और इस समय जितना ट्रैफिक उस पर है उसको ध्यान में रखते हुए दिल्ली और गुड़गांव के बीच नेशनल हाईवे 48 पर भीड़ कम करने के लिए जो है यहाँ पर एक समाधान की तत्काल आवश्यकता थी। ये भी एक उन्होंने रीजन बताया। उसके बाद बताया कि क्योंकि इस क्षेत्र में घनी आबादी है इसलिए यहाँ पर कुछ नया नहीं बनाया जा सकता, उसकी संभावना कम थी। और मूल रूप से हरियाणा सरकार द्वारा पहले से ही परिकल्पित Dwarka expressway N H forty eight, national highway forty eight के लिए वैकल्पिक जो है यहाँ पर हाईवे के विकास के लिए केवल यही जो है यहाँ पर संरचना में था। फिर आगे बताया इस राजमार्ग के विकास के लिए दो विकल्प थे। पहला कि सभी चौराहों पर ग्रेड अलग संरचना के साथ जो है ग्राउंड लेवल पर एक राजमार्ग का और विकास किया जाता या फिर एक एलिवेटेड एक्सप्रेसवे का विकास किया जाता। फिर उन्होंने बताया कि एलिवेटेड के निर्माण के लिए जो है निर्णय को मंजूरी देने से पहले दोनों विकल्पों पर जो स्थायी लागत समिति थी परियोजना को देखते हुए उसका मूल्यांकन किया गया, मूल्यांकन समिति जो थी उसकी तरफ से, और यहाँ पर अलग-अलग बोर्डों के स्तर पर जो है विचार विमर्श किया गया जिसमें अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल थे। उसके बाद ही यहाँ पर एलिवेटेड एक्सप्रेसवे पर मुहर लगी। फिर आगे बताया मौजूदा दिल्ली गुड़गांव नेशनल हाईवे 48 को पहली फिलॉसफी जो थी उस पर जो है विकसित किया गया था, यानी कई प्रवेश और निकास वाले चौराहों पर जो है फ्लाईओवर के साथ जमीनी स्तर की सड़क का भी इसमें जो है विकास करना था। फिर आगे बताया पूरे राजमार्ग के साथ साथ जो है बाकी विकास को भी देखना था, पर्याप्त संख्या में बाकी जो है यहाँ पर चीज़ें उनको भी प्रदान करना इतना संभव नहीं है क्योंकि हर एक किलोमीटर में प्रमुख चौराहे जो है वो लगभग दो हैं और बड़ी संख्या में छोटे-छोटे चौराहे हैं, काफ़ी ज़्यादा भीड़-भाड़ वाला इलाका है। फिर आगे उन्होंने बताया जो राजमार्ग को जो है यहाँ पर संचालित करते हैं। फिर आगे बताया कि मौजूदा जो हाईवे है वहाँ पर लगभग 1500 करोड़ रुपए के निवेश के साथ इसके चालू होने के बाद ही बड़ी संख्या में फ्लाईओवर और अंडरपास का निर्माण किया गया है। जो भी भीड़भाड़ की समस्या है उसको हल करने में अभी क्योंकि सक्षम नहीं है, इसीलिए यहाँ पर एक्स्ट्रा जो है चीज़ों को बनाना पड़ रहा है। फिर आगे उन्होंने बताया कि सिग्नल फ्री और सीमलेस कनेक्टिविटी प्रदान करने और लोकल जो ट्रैफिक है उसको अलग करने और वहाँ पर भीड़ को, ट्रैफिक को कम करने के लिए ही इस समाधान को सुनिश्चित करने के लिए लगभग जो है डेढ़ लाख पीसीयू की डिजाइन क्षमता वाला एक एक्सप्रेसवे प्रदान करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी था, वो रिक्वायरमेंट थी समय की। फिर आगे बताया कि सीमलेस कनेक्टिविटी के लिए शहरी सेटिंग में जो है दुनिया भर में जितनी भी एलिवेटेड रोड हैं या फिर सुरंगें हैं वो प्रदान की जाती हैं। फिर उसमें उन्होंने बताया कि विकल्प उसमें जो पहला है कि ज़मीनी स्तर का जो विकास है केवल हरियाणा खंड में उपलब्ध था, जिसका परिणाम यह है कि लगभग 1200 करोड़ रुपए की बचत हो सकती थी। हालांकि उसके बाद उन्होंने बताया कि इसके परिणाम स्वरूप जो है बहुत कम डिजाइन क्षमता वाले रोलर कोस्टर हाईवे का विकास हुआ होगा। इसके अलावा इस हाईवे के अनुमानित जो विकास है, जो अनुमानित विकास था उसको देखते हुए ही जो है नियमित अंतराल पर अतिरिक्त जो है ग्रेड सेपरेटेड जंक्शन के निर्माण की आवश्यकता थी, रिक्वायरमेंट थी। फिर आगे उन्होंने बताया कि मौजूदा नेशनल हाईवे 48 पर इसका अनुभव जो है पहले ही किया जा चुका है, पहले ही एक्सपीरियंस किया जा चुका है कि जो शहरी परिवेश में पिछला एक्सपीरियंस था उसको देखते हुए यातायात के लिए, ट्रैफिक के लिए एलिवेटेड रोड और स्थानीय यातायात के लिए, लोकल ट्रैफिक के लिए ज़मीनी स्तर की सड़क और फिर सभी प्रमुख सेक्टर सड़कों के लिए अंडरपास को विकसित करने का निर्णय लिया गया, वो डिसीजन लिया गया कि ये सब चीज़ें बनानी पड़ेंगी। फिर उसके बाद उन्होंने बताया कि यही जो अवधारणा है यहाँ पर, इसीलिए इन्हीं अवधारणाओं के चलते जो है ये सब निर्माण जो इसमें जुड़ते गए, जो डिसीजन लिए गए, उसके बाद ही जो है कास्ट बढ़ी है। रिएक्शन लोगों का सामने आ रहा है, प्रियम है वो इस पर रिएक्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि यही एक क्वालिटी एक्सप्लेनेशन है। हर कोई जो मिसलीड हो रहा है, जिसको मिसलीड किया जा रहा है कुछ राजनीतिक लोगों की तरफ से, उनको ज़रूर ये एक्सप्लेनेशन पढ़ना चाहिए। प्रदीप गोयल हैं, उनका भी रिएक्शन आ रहा है। वो कह रहे हैं कि जो पूरी लॉबी है वो जानबूझ करके लगी हुई है पीछे इस प्रोजेक्ट को जो है फेल साबित करने के लिए, लेकिन दिल्ली एनसीआर के लोग जानते हैं कि ये प्रोजेक्ट कितना बड़ा मास्टर स्ट्रोक है और इसीलिए वो जानबूझ करके इस प्रोजेक्ट को टारगेट कर रहे हैं, लेकिन वो इसमें फेल हो रहे हैं। तो ये लोगों की भी प्रतिक्रिया आपको बताई, लेकिन आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस पर? द्वारका एक्सप्रेसवे, उसकी बात की एलिवेटेड एक्सप्रेसवे जिसका निर्माण किया जा रहा है, और उस अगर क्षेत्र की बात की जाए, क्योंकि वहां पर आईजीआई एयरपोर्ट भी है, और उस इलाके की बात की जाए जो खास तौर पर दिल्ली एनसीआर के लोग हैं वो जानते हैं इस समय जो गुड़गांव से दिल्ली वाला, गुड़गांव से द्वारका वाला जो ट्रैफिक है उसमें क्या हालत है, और उसके बाद जब ये द्वारका एक्सप्रेसवे का निर्माण हो जाएगा इससे कितनी ज़्यादा राहत जो है वो दिल्ली एनसीआर और साथ ही साथ हरियाणा, बाकी अन्य राज्यों के लोग जो उस रास्ते का इस्तेमाल करते हैं, राजस्थान को रास्ता आता है, उनको कितना ज़्यादा बेनिफिट इससे होगा ये दिल्ली की जनता जानती है। आपकी इस पर जो भी राय हो आप ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।